ओम शांति। आज 6 जनवरी 2022 है। प्यारे बाबा ने हम बच्चों को ये ज्ञान दिया है कि हम कौन हैं। हम एक शुद्ध आत्मा हैं। बाबा ने हम बच्चों को ये भी बतलाया है कि जब हम देह अभिमान में आते हैं तो पाप बनते हैं, इसलिए हमें देही अभिमानी बनना है और साथ ही साथ और सभी प्रकार के संग को तोड़कर एक बाबा के साथ अपने मन को जोड़ना है। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया, बिंदु रूप में स्थित रह उड़ती कला में उड़ने वाले डबल लाइट भव। डबल लाइट फरिश्ता, हल्का लाइट प्रकाश। तो आज बाबा ने हम बच्चों को ये स्मृति दिलाई है कि हम बिंदु पर अटेंशन दें। अगर हमें ये याद रहे कि हम बाबा के नैनों में समाया हुआ सितारा हैं, तो सितारा अर्थात बिंदु, नैनों में तो एक छोटा सा बिंदु ही समा सकता है। तो जब हम बिंदु स्वरूप रहते हैं, बिंदु स्वयं को समझकर फिर कर्म में आते हैं, तो हमें किसी भी कर्म का बोझ महसूस नहीं होता। वैसे भी एक बिंदु, एक पॉइंट बिल्कुल हल्का होता है, उसका वेट नहीं होता, वो कोई भी स्पेस एक्वायर नहीं करता। सूक्ष्म, तो मैं आत्मा सूक्ष्म बिंदु हूँ। इस स्मृति में हम रहकर अपने घर में यानी परम धाम में बाबा के साथ समय बिताएं और फिर साथ ही साथ अपने फरिश्ता स्वरूप यानी प्रकाश की काया में स्वयं को सूक्ष्म वतन में देखें। इस प्रकार बार बार जब हम अपनी बिंदु रूप की स्थिति में आते हैं और बिंदु के स्वरूप में रहने से फरिश्ता अर्थात लाइट बनना बहुत आसान हो जाता है। हम जब अपने कर्म क्षेत्र पर हैं तो भी ये बिंदु स्थिति मदद करती है। तो आज हम सारा दिन ये अटेंशन रखें कि मैं बिंदु हूँ, बिंदु आत्मा, और बिंदु बनने से हर चीज़ पर फुल स्टॉप लग जाता है, व्यर्थ पर भी फुल स्टॉप लग जाता है। हमारा कुछ भी नहीं है, सब कुछ तेरा। और आज प्यारे बाबा ने हमें ये भी बतलाया कि जब हम इस प्रैक्टिस में रहते हैं, इस स्वरूप में रहते हैं, तो हमें स्व उन्नति और विश्व कल्याण की जो सेवा है उसका भी बोझ महसूस नहीं होता, वो भी सहज और सरल हो जाता है। ओम शांति।